ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. लगातार बड़ी खबर पर हम बने हुए हैं और चर्चा इसी बात पर कर रहे हैं कि बिहार से जो कुछ निकलकर सामने आया है, जो जातियों की जनगणना निकलकर सामने आई है, उसका क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है आने वाली राजनीति में, कैसे बीजेपी अब आगे अपनी रणनीति बनाएगी और इससे क्या एक बार फिर से जातियों की राजनीति करने वाले जो क्षेत्रीय दल हैं वो फायदा लेते हुए नजर आएंगे। क्योंकि अभी जो आंकड़े सामने आए हैं उसके मुताबिक आप अगर यादव वोट बैंक की बात करेंगे तो चौदह फीसद यादव वोट बैंक है और इसमें अगर आप मुस्लिम को मिला देंगे यानी एमवाई फैक्टर को मिला देंगे तो ये कुल मिलाकर सत्रह दशमलव सात हो जाता है। अगर आप एमवाई फैक्टर को पूरा मिला देंगे, माफ कीजिएगा इकतीस हो जाता है, क्योंकि सत्रह मुस्लिम है और चौदह इसमें आप जोड़ दीजिए यादव वोट बैंक को तो इकतीस हो जाता है।
इकतीस परसेंट।
और इसके साथ ही साथ अगर आप बात करेंगे jdu की तो jdu के जो वोटर्स हैं वो कुर्मी हैं, कुर्मी है दो दशमलव आठ, इसमें आप कुशवाहा को भी मिला दें तो वो है सात, ये मिलाकर हो जाता है चार दशमलव दो। यहां से अब किस किस राजनीति की शुरुआत होगी हर्षवर्धन जी अपने अपने वोट बैंक को लेकर, क्योंकि इकतीस फीसद तो rjd के पास सीधा सीधा जा रहा है, इसमें प्लस आप चार परसेंट और जोड़ लीजिए जो jdu का है, तो क्या बचा बीजेपी के लिए?
देखिए प्राची, बहुत स्पष्ट है, भारतीय जनता पार्टी के नेता गिरिराज सिंह भले कह रहे हैं कि अब भ्रम फैला दिया इस सूची ने, लेकिन भ्रम फैलाया होगा दूसरे लोगों के लिए। भाजपा के लिए तो क्रिस्टल क्लियर हो गया मामला। अब उनको किसी भी तरह से कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। उनके पास हिंदू राजनीति करने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। अब अगर वो किसी और कंफ्यूजन में जाते हैं, कोई और समीकरण साधने की कोशिश करते हैं, तो बिहार में उनको बहुत सफलता नहीं मिलने वाली। उनको बहुत स्पष्ट है कि आपकी राजनीति अब कहाँ पहुंच गई है, आपको उसी के लिहाज से अपने नेता आगे प्लेस करने होंगे। आपको बिहार की राजनीति में जो जिसकी हिस्सेदारी है वो निश्चित तौर पर देना पड़ेगा, वो योजना के तौर पर अपनी पार्टी में, लेकिन जो मैसेजिंग है वो क्लियर कट होनी चाहिए कि हिंदू वोट बैंक हमारे लिए प्राथमिकता है। और वो शायद ठीक उसी तरह से है जैसे अगर आप अभी आप ध्यान करें तो एक दरगाह पर गए थे nitish kumar जी, तो वहां उनको उनके लिए कहा गया कि देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी पर भी जाएं, तो उस वक्त भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बड़ी तीखी प्रतिक्रियाएं आई थी। तो मुझे लगता है इसमें कोई कंफ्यूजन अब नहीं है। भ्रम दूसरों के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत स्पष्टता, क्योंकि जो लालू प्रसाद यादव हैं, और फिर से मैं कह रहा हूं, अब nitish kumar बिहार में कोई फैक्टर नहीं है। इसको मैं बहुत गंभीरता से कह रहा हूं कि जब चुनाव के बाद वो नीचे की पार्टी, तीसरे नंबर की पार्टी होने के बाद मुख्यमंत्री बने, तो शायद उनको ये समझ नहीं थी कि अब उनकी राजनीति कैसे खत्म हो रही, या तो वहां से वो कहीं और जाते, कुछ एलिवेशन हो जाता। अब वहीं पर खड़े खड़े वो पिछड़ते जा रहे हैं क्योंकि समय आगे जा रहा है। और इस जन जनगणना के आंकड़े के बाद nitish kumar बिहार में अप्रासंगिक हो गए हैं। राष्ट्रीय जनता दल बनाम भारतीय जनता पार्टी, ये बिहार की राजनीति होने जा रही है।
बिल्कुल, देखिए अगर आप वोटर्स की बात करेंगे तो हिंदू वोटर इक्यासी फीसद हैं और इसमें से अगर आप 35 फीसद निकाल दें उस हिस्से को जो कि jdu और rjd का कोर वोटर है, आप एमवाई फैक्टर को ले लीजिए, चाहे यहां पर आप ले लीजिए कुशवाहा और कुर्मी फैक्टर को। इसके बाद बीजेपी के पास क्या बचता है? जो सवर्ण जातियां हैं, ब्राह्मण तीन दशमलव, राजपूत तीन, तीन फीसद और भूमिहार दो फीसद, कायस्थ शून्य दशमलव छह फीसद है। क्या इस वोट बैंक के भरोसे विजय जी बिहार में जीत का रास्ता तय कर सकती है भारतीय जनता पार्टी, या फिर यहां से जो मैसेज देने की कोशिश पूरा का पूरा विपक्ष करेगा, कितनी सफल हो पाएगी बीजेपी यहां?
देखिए, बिहार की अगर बात करें तो बिहार में बीजेपी को पूरा का पूरा सारे घर के बदलने पड़ेंगे मुझे लगता है, क्योंकि ये जो सर्वे है वो बता रहा है कि आप उसे किस स्पेसिफिक तरीके से राजनीति करनी पड़ेगी। इकतीस परसेंट वोट, चौदह परसेंट यादव और सत्रह परसेंट माइनॉरिटी, इकतीस परसेंट वोट बहुत बड़ा चंक है और वो भारतीय जनता पार्टी के लिए पॉजिटिव इस दृष्टि से है कि वो उसको पोलराइज करके अपनी अलग तरह की राजनीति कर सकता है। इस राजनीति का एक जो सबसे आंकड़ों का सबसे बड़ी आ, कहना चाहिए समझ वो ये है कि अब इसमें nitish kumar सबसे कमज़ोर हो गए बिहार की पॉलिटिक्स में, पहला काम। और अब rjd वर्सेस बीजेपी है तो rjd की जो पॉलिटिक्स है एमवाई वाली, उसके खिलाफ बीजेपी किस तरह से खड़ी हो सकती है? क्या वो उत्तर प्रदेश की राजनीति की तरह से जा सकती है? उत्तर प्रदेश में भी आप ध्यान रखिए कि अखिलेश यादव से पहले मुलायम सिंह यादव ता जिंदगी एमवाई पॉलिटिक्स करते रहे और जब तक वो एमवाई पॉलिटिक्स में उनका पकड़ बनी रही बीएसपी के आने से पहले तक, बीएसपी में काफ़ी उसने तोड़-फोड़ की मुस्लिम फैक्टर को लेकर, तो मुलायम सिंह यादव लीडर बने रहे। और इस समय अब तेजस्वी या लालू यादव जो है वो बड़े लीडर हो गए, nitish kumar आउट हो गए इसमें से। तो अब क्या वो हिंदू पॉलिटिक्स पर चलेंगे? हिंदू पॉलिटिक्स में चलने के साथ साथ जो त्रिपाठी जी ने भी जिस बात का जिक्र किया कि जो शेयर जिसका होना चाहिए वो मिलना ही चाहिए, और पार्टी ने ये बात बहुत पहले समझ ली। जब हम चर्चा कर रहे थे कि एनडीए में अड़तीस दलों का क्या फ़ायदा जिनकी कोई दुकान नहीं है, जिनके कोई एमपी नहीं है, ये अड़तीस दल वही दल है जिनकी कुछ ना कुछ हिस्सेदारी इस जातिगत सर्वे में हर जाति के साथ जुड़ी हुई है। तो बीजेपी इस बात को बहुत पहले समझ गई और उसने उन जातियों को अपने साथ जोड़ लिया, लेकिन उन जातियों को जोड़ने के बाद भी उसको अपनी पॉलिटिक्स को थोड़ा सा क्रिस्टलाइज करना पड़ेगा कि वो बिहार में कैसा करना चाहती है और देश भर की राजनीति में हिंदुओं को यूनाइट करने के लिए किस तरह से करेगी। क्योंकि ये ओबीसी पर फिर से मैं बात कर रहा हूँ कि तिरसठ परसेंट ओबीसी का जवाब भारतीय जनता पार्टी को राष्ट्रीय स्तर पर ढूंढना पड़ेगा।
नहीं विजय जी, इसमें एक चीज़ और पक्की हो गई, अब भारतीय जनता पार्टी का एक और भ्रम दूर होना चाहिए। nitish kumar को अपने पाले में लाने के लिए उनको मेहनत करने की आवश्यकता कतई नहीं है।
वैसे तो बार बार नहीं, वैसे तो बार बार ये कहा जाता है, सुशील मोदी भी कहते हैं, बार बार कहा जाता है कि बिल्कुल नहीं लेंगे, लेकिन अंदर खाने ये खबर आती रहती, कुछ कुछ चर्चा हो ना जाए, नीतीश जी पाला बदल न लें।
आपको लग रहा है मेहनत कर रहे हैं?
मुझे लगता है भाजपा को यह भी स्पष्टता हो गई होगी कि नीतीश जी के हाथ में कुछ है ही नहीं, लेकर वो क्या आएँगे। तो कुल मिलाकर एक तरह से कहें तो अगर राजनीति के लिहाज से कहें तो इस जातीय जनगणना ने स्पष्टता दी है किधर किसको राजनीति करनी है वो लगभग तय है।
किधर राजनीति? जी, लेकिन मुझे लगता है ये कोशिश करनी चाहिए कि अब नीतीश जी ना आए।
यानी जो वो मजबूरी बन गए थे
हाँ, ये ठीक है, ये आपका सही है कि अब आने ना पाए, कुछ ऐसा करना चाहिए।
जी, ऐसे।
nitish kumar, जो मजबूरी बन गए थे वो शायद अब मजबूरी किसी राजनीतिक दल के लिए नहीं रहेंगे। लेकिन देवेंद्र, अगर हम वोटर्स को देखें, अगर हम इन, इन इस पूरे समीकरण को समझें तो बीजेपी के जो कोर वोटर्स हैं वो कुल मिलाकर 22 फीसद होते हैं। MY factor और बाकी वोटर्स को जोड़कर देखें तो ज्यादा मजबूत rjd और jdu यहां पर नजर आती है। बाकी जो छोटे-छोटे दल हैं जिनको मिलाने की कोशिश बीजेपी की तरफ से की गई, क्या ये वाली रणनीति बिहार में सफल हो पाएगी? क्योंकि हर जाति का अपना एक नेता बिहार में है।
और प्राची, सामान्य समीकरण से अगर आप देखें तो सामान्य नज़रिए, सामान्य राजनीतिक परसेप्शन से देखें तो ये समीकरण आपको मुफीद बैठेगा। लेकिन जब नरेंद्र मोदी फैक्टर के हिसाब से विश्लेषण करना हो तो फिर निश्चित तौर पे ये समीकरण उसमें उसी रूप में सटीक नहीं बैठेगा। जैसे पिछली बार लोकसभा चुनाव की ही बात कर लें तो वहाँ पर अगर पूर्णिया की सीट, माफ़ कीजिएगा, अररिया की सीट, मधुबनी की सीट, दरभंगा की सीट अगर बीजेपी जीत रही है तो वो ऐसा नहीं हो सकता कि बिना यादव वोट में सेंधमारी किए बिना वो जीत हुई हो। या अगले चुनाव की ही बात कर लें तो इन सीटों के अलावा जैसे सिवान में बीजेपी का कैंडिडेट यादव कैंडिडेट होगा और आप समझ सकती हैं कि वहाँ पर फिर जो हमेशा से यादव बीजेपी को सिवान में वोट करते रहे हैं उस पार्टिकुलर कैंडिडेट को जिनका नाम ओम प्रकाश यादव है, वो इस चुनाव में भी वो कर सकते हैं। तो ऐसे में ऐसा नहीं है कि कास्ट इक्वेशन में बीजेपी के लिए कोई बहुत ज़्यादा परेशानी वैसी हो जाती है अगर नरेंद्र मोदी फैक्टर है तो। अगर विधानसभा का चुनाव होता है तो वहाँ पर यह बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं। दूसरी चीज़ कि इसमें MY समीकरण के बाद इसमें कोई दो राय नहीं कि वहाँ पर जो अलायंस का गठबंधन है वो बहुत मजबूत है, क्योंकि खासतौर पे MY की ही अगर बात कर लें तो ये बहुत एग्रेसिवली वोट करते हैं। कुर्मी जो कि दो दशमलव आठ सात फीसदी हैं वो भी बहुत एग्रेसिवली वोट करेंगे। इसके अलावा जाति विशेष को जैसे ही वो कैंडिडेट अलायंस बनाता है तो वहाँ पर कुछ वोटों में सेंधमारी संभव हो जाती है। जैसे राजपूत को अगर कैंडिडेट बना दिया जाए आरा में तो वहाँ पर आप समझ सकती हैं कि MY समीकरण के साथ कुछ राजपूत वोट निश्चित तौर पर अलायंस को जाता है, वहाँ पर फिर उनकी स्थिति मजबूत हो जाती है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि बिहार में बीजेपी को बहुत ज़बरदस्त चुनौती का सामना करना पड़ेगा, लेकिन नरेंद्र मोदी फैक्टर जातियों के जो कॉम्बिनेशन है उसमें आसानी से सेंधमारी कर सकते हैं और उस बात पर ही बीजेपी सबसे ज़्यादा भरोसा करेगी। प्राची?
पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग का जो आंकड़ा निकलकर सामने आया जो कि तिरसठ फीसद हो रहा है समीर जी, इसमें भी जो छोटी-छोटी जातियां हैं उनके नेताओं से भी क्या बीजेपी मदद ले पाएगी, क्या बीजेपी को मदद मिल पाएगी? क्या वो जो नेता होंगे वो बीजेपी के लिए एक कह सकते हैं कि विनिंग टर्म के तौर पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं या विनिंग रास्ते के तौर पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं?
बिल्कुल, देखिए 2014 के बाद से भारतीय जनता पार्टी जब अमित शाह अध्यक्ष बने तब उन्होंने कोशिश शुरू कर दी थी कि जो छोटी छोटी जातियां, जिनके छोटे छोटे नेता है, उन्हें एनडीए से जोड़ा जाए, भारतीय जनता पार्टी से जोड़ा जाए और उनके वोट के सहारे भारतीय जनता पार्टी की ताकत बढ़ाई जाए। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा किया, बिहार में भी भारतीय जनता पार्टी ने उस तरह की रणनीति अपनाई है और मुझे लग रहा है भारतीय जनता पार्टी का फोकस यही मेन होगा कि अब हिंदू के नाम पर हिंदू का एक बड़े अम्ब्रेला के अंदर छोटे जातियों को टूटने नहीं दिया जाए, हिंदू की बात की जाए और इन छोटे जातियों को साथ करके बिहार में एक ताकत बनाया जाए। जहाँ तक यादव समीकरण, एम वाई समीकरणों की जहाँ तक बात है, उसमें यादव वोट भी भारतीय जनता पार्टी की नजर रही है। इसी कारण रामगोपाल यादव को भारतीय जनता पार्टी अपने साथ लेके आई थी, मोदी सरकार में मंत्री भी बने थे। भूपेंद्र यादव को बिहार का प्रभारी बनाया गया था इसी उद्देश्य कि वहां पर यादव वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी के साथ किसी ना किसी स्तर पर जुड़े। तो मुझे ऐसा लगता है कि लोकसभा चुनाव में जरूर यादव वोट बैंक, बड़ा वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी के साथ जाएगा और भारतीय जनता पार्टी जिस हिसाब से बिहार में संगठन को अपने व्यवस्थित कर रही है और यादव नेताओं को फोकस कर रही है, तो ऐसा लगता है कि यादव वोट बैंक भी भारतीय जनता पार्टी के साथ, साथ जुड़ेगा। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी के पास बिहार में अब जो सर्वे आया इसके बाद ओबीसी लोगों को टूटने से बचाना है, हिंदू के इसमें उनको रखना है और वो जाति से ज्यादा हिंदुत्व की बात कर कर वो बीजेपी के साथ जुड़े रहे। अब भारतीय जनता पार्टी के बाद ये सबसे बड़ी चुनौती बिहार के अंदर है।
हम्म, यानी हिंदुत्व के नाम पर वोट कितना कलेक्ट कर पाती है।
बिल्कुल
इस लिस्ट को अगर हर्षवर्धन जी देखा जाए तो इस लिस्ट में तमाम छोटी छोटी जातियों का भी जिक्र है और जिस एम वाई फैक्टर का हम जिक्र कर रहे हैं, यानी उसमें अगर एम को निकाल लें मुस्लिम, उसमें भी जो कॉलम्स हैं हर मुस्लिम की जाति बताकर भी लिखा गया है। तो क्या ये एक अलग एक्सपेरिमेंट बिहार सरकार की तरफ से किया गया है? क्योंकि पसमांदा अगर मोदी कहते हैं तो उस पर आपत्ति हो जाती है कि मुस्लिमों को बांट रहे हैं, तो इस लिस्ट में क्या करने की कोशिश कर रहे हैं?
नहीं आ, मुझे नहीं लगता। थोड़ा काम के लिहाज से जो मुस्लिमों की जातियां हैं वो चिन्हित हो रही हैं और इधर हाल के दिनों में चूंकि राजनीतिक चर्चा में हिंदू जातियां तो आती हैं, ऐसे लगता है कि जैसे दूसरे जो पंथ हैं, मजहब हैं, रिलीजन है, उसमें और कुछ है ही नहीं। तो ऐसा नहीं, वहां भी समानता नहीं, वो लोग लड़ाई ही इसी की लड़ रहे हैं, बल्कि कई बार तो वो कहते हैं कि हमें आरक्षण दीजिए, और उस आरक्षण की मांग की वजह से जो हिंदू पिछड़े हैं वो मुस्लिम पिछड़ों से लड़ रहे हैं कि हमको इनको इसमें एंट्री मत दे दो। तो मुझे लगता है वो एक राजनीति होगी। लेकिन मोटा मोटा बिहार में कोई मुसलमान मतदाता अपना मन बदल लेगा, पसमानदा हो या गैर पसमानदा, वो मोदी जी को वोट कर देगा, उनकी पार्टी को वोट कर देगा, ये मुझे अभी आज की तारीख में असंभव लगता है। लालू प्रसाद यादव और nitish kumar, उनके साथ जो कहते हैं कि छोटे छोटे जो नेता हैं, जो मुस्लिम नेता हैं राष्ट्रीय जनता दल के, वो बहुत प्रभावी हैं। भारतीय जनता पार्टी के लिए ये जरूर होगा कि क्या अब मुस्लिमों में फिर से वो ऐसी उस तरह से आएंगे, सीमांचल में कुछ ऐसा कुछ कर जाएंगे कमाल, कुछ बड़ा हिस्सा मुसलमानों का तोड़ेंगे वो। अब कितना प्रभाव होगा वो भी, क्योंकि जीतने के बाद वो सारे के सारे तेजस्वी ने अपने पाले में कर लिए। तो ये सारी चीजें मुझे लगता है कि जमीन पर होती हुई दिखेंगी। जहां तक बात है कि कुछ क्या वोट होगा, तो वोट में बहुत बदलाव नहीं होगा। लालू nitish एक साथ हैं तो और कहीं बहुत जाने वाले हैं नहीं।
बिल्कुल, तो देखिए बिहार ने कई सारे पैरामीटर सेट किए हैं, बिहार से कई सारे संदेश भी जा रहे हैं और बिहार की राजनीति भी बदल रही है जैसे ये जातिगत जनगणना का डेटा सामने आया है। बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस पर चर्चा करने के लिए और बताने के लिए कि बिहार के मायने क्या हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।